हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे HDFC bank account का customer id kaise pata करेंगे। दोस्तों, अगर आपका अकाउंट hdfc bank में है और आप चाहते हैं अपना customer id को पता करना, बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हैं। इस वीडियो में दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप करके कंप्लीट जानकारी दूंगा कैसे आप घर बैठे आसानी से अपने मोबाइल फ़ोन से HDFC bank account ka customer id को पता करेंगे। तो यहाँ पर customer id को पता करने के लिए सिंपली आपको अपना गूगल क्रोम ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सर्च बार में सर्च करना, यहाँ पे आपको सर्च करना hdfc bank। यहाँ पे आपको hdfc bank लिख के सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको सबसे पहला ही वेबसाइट आपको देखने मिलेगा hdfc bank। बस क्या करेंगे, सिंपली आपको इस वेबसाइट पे क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। इस वेबसाइट का लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगा, डायरेक्ट क्लिक करके डायरेक्ट इस, इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। आने के बाद दोस्तों आपके सामने इसका इंटरफेस आपको इस तरह से देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर क्या करेंगे, ऊपर साइड आप देखेंगे राइट साइड लॉगिन का बटन है। बस क्या करेंगे, सिंपली आपको इस लॉगिन बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद फिर से आपके सामने एक नया पेज ओपन होकर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको ऊपर देखेंगे नेट बैंकिंग। बस क्या करेंगे, सिंपली आपको इस नेट बैंकिंग पर क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया इंटरफेस आपको इस तरह से देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर अपना customer id को पता करने के लिए आपको यहाँ पर नीचे में देखेंगे देख, देखने को मिलेगा forgot customer id। बस क्या करेंगे, सिंपली आपको forgot customer id पर क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया पेज ओपन होकर आ जाएगा। थोड़ा आप यहाँ पर जूम कर लेंगे। जूम करने के बाद यहाँ पर आपको प्रॉपर देखने को मिलेगा। तो चलिए यहाँ पर मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ। जूम करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर देखेंगे, आपको देखने मिलेगा मोबाइल नंबर। इस बॉक्स पे क्या करेंगे, आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको सही सही फिलअप कर देंगे। उसके बाद देखेंगे please enter your date of birth and PAN details both. तो यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ भी फिलअप करना और अपना पैन नंबर भी फिलअप करना है। तो डेट ऑफ बर्थ फिलअप करने के लिए आपको देखेंगे यहाँ पर डीडी मिलेगा। इस क्या करेंगे, इस डीडी पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले अपना डेट चूज़ कर लेंगे। डेट चूज़ करने के बाद यहाँ पर देखेंगे एम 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 यानी मंथ। तो यहाँ पर क्या करेंगे, इस पर क्लिक करके अपना मंथ चूज़ कर लेंगे, जो भी मंथ होगा। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर इधर देखेंगे आपको देखने मिलेगा वाई वाई वाई। तो यहाँ पर क्या करेंगे, इस वाई वाई पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपना ईयर चूज़ कर लेंगे। तो यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ को सही सही फिलअप करने के बाद उसके बाद इधर आप देखेंगे पैन नंबर। यहाँ पर क्या करेंगे, इस बॉक्स पे आपको अपना पैन नंबर को सही सही आपको यहाँ पर फिलअप करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे देखेंगे आपको देखने मिलेगा कैप्चा। इस कैप्चा को आपको इस बॉक्स में नीचे में आपको सही सही फिलअप करेंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना mobile number, date of birth, PAN number और कैप्चा को फिलअप कर लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पर अपना mobile number, date of birth, PAN number और अपना कैप्चा को सही सही फिलअप करने के बाद सिंपली आपको नीचे में देखेंगे कंटिन्यू का बटन है। बस क्या करेंगे, सिंपली आपको इस कंटिन्यू बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर क्या होगा, आपके नंबर पर ओटीपी आएगा। जो नंबर आपके बैंक अकाउंट से लिंक होगा उस नंबर पर ओटीपी आएगा। देख सकते हैं यहाँ पर मेरा ओटीपी आ चुका है। उस ओटीपी को आपको इस बॉक्स पे आपको सही सही फिलअप करेंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना ओटीपी को फिलअप कर लेता हूँ।
यहाँ पे अपना ओटीपी को फिलअप करने के बाद उसके बाद आपको नीचे में देखेंगे आपको देखने मिलेगा कंटिन्यू। बस क्या करेंगे, आपको इस कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको देखने मिलेगा योर customer id is इतना इतना। तो चलिए इसको मैं जूम कर लेता हूँ। जूम करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसको हाइड कर रखा है क्योंकि ये मेरा पर्सनल डेटा है। देखेंगे योर customer id is इतना इतना, यानी आपका यहाँ पर customer id शो होगा। बस क्या करेंगे, सिंपली आपको इस customer id को अपने कॉपी में लिख लेना, या तो आप इसका स्क्रीनशॉट आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से बड़ी ही आसानी से सिर्फ एक मिनट के अंदर अंदर आप HDFC bank account का customer id को बड़ी ही आसानी से आप इस तरह से पता कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर इस तरह का हेल्पफुल जानकारी और लेना चाहते हैं चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें। अगर आपको कुछ पूछना हो, कुछ क्वेरीज हो तो comment बॉक्स comment कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।